हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise on chapter number 9 का क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं क्या है। The ratio of arithmetic mean and geometrical mean of two positive number A and B is m ratio n, then show that A ratio B equal to this. ठीक है, अब सबसे पहले ध्यान से देखो हमें क्या दे रखा है, अर्थमेटिक मीन और ज्योमेट्रिकल मीन दे रखा है किन दो नंबर का, ए और बी, उन दोनों की रेशो किसके इक्वल है, एम बाय एन के इक्वल। अब देखो चलते हैं arithmetic mean of two number A and B किसके इक्वल होगा, A dot M is equal to A plus B by two. यही तो होता है दो नंबर्स का अर्थमेटिक मीन, दोनों नंबर्स को ऐड करो और टू से डिवाइड कर दो, अर्थमेटिक मीन हो गया। अब ज्योमेट्रिकल मीन देख लेते हैं। Geometrical mean of two number A and B G dot M is equal to किसके होता है, अंडर रूट ए बी के इक्वल। क्लियर। अब हमें दे क्या रखा है, इन दोनों की ratio is equal to M ratio N. According to question A plus B by two upon में under root A B is equal to किसके दे रखा है, एम बाय एन के। इसको मैं क्या लिख सकता हूं, ए प्लस बी अपॉन में two under root A B is equal to M by N. कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गई यहां तक। अब अगर मैं ए प्लस बी की वैल्यू निकाल लूं यहां से, ध्यान से समझना क्या कर रहा हूं मैं, ए प्लस बी की value, A plus B is equal to किसके हो जाएगा यहां पे, देखो ध्यान से, two under root A B M by N, equation number first. ये ध्यान से समझनी है बस। ए प्लस बी की वैल्यू निकल गई और हमें क्वेश्चन के अंदर प्रूव क्या करना है, ए रेशो बी निकालनी है। अगर मुझे ए और बी की वैल्यू पता लग जाए कि ए की वैल्यू क्या होगी और बी की वैल्यू क्या होगी, तो मैं इजीली रेशो फाइंड आउट कर सकता हूं। और ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए मुझे अकेली इक्वेशन से तो नहीं निकाल सकता मैं, मुझे A minus B equal to भी समथिंग चाहिए। ऐसे क्वेश्चन प्रीवियस भी किए थे ना हमने, तो वही करने वाले हैं हम। क्या we know, ध्यान से देखना बस, हमें एक फॉर्मूला पता है किसका, ए माइनस बी का होल स्क्वायर जो होता है वो किसके इक्वल होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस में फोर ए बी के इक्वल। ये फॉर्मूला होता है, ये आइडेंटिटी है, आपको ध्यान रखनी है। कैसे आती है ये मैंने एक प्रीवियस क्वेश्चन में समझा भी रखी है, तो आप अगर प्रीवियस क्वेश्चन रेगुलरली देखते आ रहे हैं तो आपको पता होगा कैसे आई। ए माइनस बी के होल स्क्वायर के पूरे फॉर्मूले में से माइनस टू ए बी और प्लस टू ए बी करने से आती है ये इक्वेशन। ठीक है, करके देखना एक बार आ जाएगी, नहीं तो प्रीवियस क्वेश्चन एक बार सारे के सारे देखो। तो यहां पे देखो ये आ गई मेरे पास। अब यहां पे ध्यान से देखना है हमें, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, मुझे ए माइनस बी की वैल्यू निकालनी है, मेन ऑब्जेक्टिव ये है, is equal to A plus B की वैल्यू देखो किसके इक्वल थी, ये वाली, ये वैल्यू पुट कर सकता हूं मैं यहां पे, तो क्या आ जाएगा मेरे पास two under root A B m by n का स्क्वायर कर दिया पुट, माइनस में फोर इंटू, मुझे अब चाहिए ए बी की वैल्यू, तो ए बी की वैल्यू तो कहीं नजर नहीं आ रही, तो हम इसको रखेंगे एज इट इज, ठीक है। सिंप्लीफाई करो भाई, ए माइनस बी का whole square is equal to, इसका स्क्वायर वगैरह करना है, स्क्वायर कर लो भाई, टू का स्क्वायर करेंगे तो four, under root A B का स्क्वायर करेंगे तो ए बी, एम का स्क्वायर करेंगे तो एम स्क्वायर, एन का स्क्वायर करेंगे तो एन स्क्वायर, माइनस में फोर ए बी। समझ में आ गई या नहीं आ गई बात, क्लियर है। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई और कर लेते हैं, तो a माइनस बी का whole square is equal to, इसका क्या लेना पड़ेगा हमें, एलसीएम लेना पड़ेगा, एलसीएम ले लो या फिर फोर ए बी इसमें से कॉमन ले लो। अंदर क्या बच गया, m square by n square, यहां पे माइनस का वन। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं, यहाँ पे a minus b is equal to किसके आ जाएगा, स्क्वायर उस तरफ जाएगा तो अंडर रूट हो जाएगा, under root four a b into में यहाँ पे एलसीएम लेंगे कितना आ जाएगा, एन स्क्वायर एलसीएम, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, m square minus n square. कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गई बात, डाउट तो नहीं होगा ना। एन स्क्वायर एलसीएम लिया, m square minus n square. अब यहां पे देखो a minus b is equal to किसके आ गया, बस फोर से बाहर आएगा, रूट से बाहर तो टू आ गया, ए बी बाहर आएंगे तो अंडर रूट ए बी आएगा। क्लियर। अब ये क्या है हमारे पास, m square minus n square by n square, तो इसको क्या लिखेंगे, under root m square minus n square. N square का रूट करेंगे तो क्या रह जाएगा, अकेला एन। देखो एन स्क्वायर का रूट करेंगे तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर से रूट कैंसिल होके एन, सभी का रूट है ये, मतलब ए माइनस बी की वैल्यू आ गई आपके पास, ए प्लस बी की वैल्यू भी है। बस फर्स्ट इक्वेशन और इक्वेशन नंबर सेकंड से आप दोनों वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर सकते ए और बी की, सिंप्लीफाई करनी तो आती है आपको, क्लास टेंथ में सीखी है, बस वही करना है, आपकी रेशो जो है आ जाएगी। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे, नेक्स्ट पेज पे देख लेते हैं। यहां तक तो सिंपल होगा, ए प्लस बी की और ए माइनस बी की वैल्यू आपको फाइंड आउट करना इजीली कर सकते हैं। अब सिंप्लीफाई कर लो भाई, ए की वैल्यू निकालनी है, ये प्लस का बी माइनस बी ऐड कर लेंगे हम डायरेक्टली, तो कैंसिल आउट हो गई है। ए और ए क्या हो गया हमारा, two a is equal to, इन दोनों को ऐड कर लो, ऊपर वाली इक्वेशन क्या है, two under root a b m by n plus में two under root a b under root m square minus n square divided by n, यही तो है। अब देखो two a is equal to, इन दोनों में से कॉमन क्या आ रहा है, two under root a b दोनों में से कॉमन आ रहा है, नीचे से एन भी कॉमन आ रहा है, अंदर क्या बच गया, यहाँ पे बचा एम प्लस में यहाँ पे बचा under root m square minus n square. Clear है, टू से टू कैंसिल, ए की वैल्यू आ गई। अब हमें चाहिए बी की वैल्यू, बी की वैल्यू कैसे आएगी, पुट इन इक्वेशन फर्स्ट, इसी वैल्यू को इक्वेशन नंबर फर्स्ट के अंदर पुट कर दो भाई, या फिर क्या करो, इनको साइन चेंज करके आप सोल्व आउट कर लो, सिंपल सी बात है, पुट कर लेते हैं, पुट इन इक्वेशन फर्स्ट।
इक्वेशन नंबर फर्स्ट के अंदर पुट कर लेंगे। हमें देखो गिवन क्या है, a plus b is equal to two under root a b m by n given है। ये है इक्वेशन नंबर फर्स्ट। मुझे b की वैल्यू निकालनी है तो क्या करेंगे हम, b is equal to two under root a b m by n minus में क्या हो जाएगा a, a की वैल्यू ये है, ये क्या है under root a b by n into में m plus under root m square minus n square, है या नहीं है ये वैल्यू? बस पुट कर दी हमने। इसको सिंप्लीफाई करते हैं थोड़ा सा अब, तो देखते हैं इसको क्या करेंगे, b is equal to twice of under root a b m by n minus में इसको अंदर मल्टीप्लाई करो, अंडर रूट ए बी क्या आ जाएगा, under root a b m by n minus का अंदर जाएगा माइनस का under root a b by n under root m square minus n square. Clear है? अब ये देखो ये डबल है ये सिंगल है, डबल में से सिंगल गया तो वन बचेगा, तो क्या बचेगा b is equal to, इन दोनों में से सब्ट्रैक्ट किया तो under root a b m by n बचेगा। ठीक है, ये टू था ये वन है, टू में से वन गया तो वन, एक सिंगल टर्म बच गई, माइनस में under root a b by n under root m square minus n square. Clear है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इन दोनों में से कॉमन क्या आ रहा है, कॉमन निकाल दो जो भी कॉमन दिख रहा है आपको। तो b is equal to क्या आ गया, under root a b by n common, अंदर क्या बच गया m minus under root m square minus n square. B की वैल्यू पता चल गई, ए की वैल्यू पता चल गई। हमें दोनों की रेशो लेनी थी, दोनों की रेशो देख लेते हैं। अब क्या आती है हमारी, a by b is equal to किसके आ गई, ए की वैल्यू क्या थी हमारी, पुट करो भाई, under root a b by n into में m plus under root m square minus n square upon में b की वैल्यू क्या है हमारी, under root a b by n into में m minus under root m square minus n square. ये कैंसिल आउट हो गया, तो a by b is equal to क्या आ गया हमारा, m plus under root m square minus n square upon में m minus under root m square minus n square. Hence proved. This one is the easiest method. अब आपको ये लग रहा होगा सर ये तो बहुत टफ था, टफ नहीं है, ए प्लस बी और ए माइनस बी को सिंप्लीफाई करना सीखो बस, क्वेश्चन इजीली हो जाएगा। ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट करो और रख दो, बस थोड़ी सी कैलकुलेशन थोड़ी सी ध्यान से करनी है। दूसरे और जो मेथड है ना वो बहुत ज़्यादा टफ है, इसलिए मैंने उनको नहीं कराया आपको, तो ये मेरे ख्याल से सबसे ठीक मेथड था इसलिए कराया है। अब मैं आपको एक बार थोड़ा सा वो भी बता देता हूँ, जो फॉर्मूला होता है हमारा a माइनस बी का होल स्क्वायर, इसको मैं a प्लस बी का whole square minus four a b कैसे लिखता हूँ।
कैसे आता है ये फॉर्मूला, ध्यान से देखो। ए माइनस बी का होल स्क्वायर किसके इक्वल होता है, A square plus B square minus two A B होता है। इसमें अगर मैं क्या करूं, माइनस का टू ए बी कर दूं और प्लस का टू ए बी कर दूं तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो यहां पे क्या किया मैंने, ये टर्म और ये टर्म पिक कर ली, तो यहां पे क्या आ गया, ए माइनस बी का whole square is equal to, ये क्या बन गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस में two A B minus two A B क्या आ गया, माइनस का फोर ए बी बन गया ना फॉर्मूला। ए माइनस बी की वैल्यू भी जहां भी निकालनी हो तो ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं हम डायरेक्टली। आई होप अब क्वेश्चन आपको क्लियर हो चुका होगा। कोई भी डाउट किसी प्रकार का कहीं भी लगता है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछ लें। Thank you students for watching this video. Thanks.